आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ त्र एक जो लाइन सेगमेंट है 3.5 का यह हम लोग ड्रो कर लेते हैं मेजर करके ठीक है 3.5 cm हो जाएगा यह मेरे पास ठीक है इसको मैं नाम दे देती हूं एट पोइंट इस टी एट पोइंट इस आर और यह जो डिस्टैंस है मेजरमेंट जो हमने स्केल से हल्प करके इसको मेजर किया है 3.5 cm हो जाएगा ओके तो अब नेक्स्ट हमें क्या मिला हो है एट जो एंगल आर है वो 75 डिगरी का है तो विद्धा हैल्प ओफ डी की हल्प से हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर मैं 75 डिगरी का तो किलिरली जो 75 डिगरी का अउगल होगा वो मेरा कुछ इस तरीके से कंस्ट हो जाएगा ठीक है तो यह मेरे पास एक एंगल हो गया 75 डिगरी का ठीक है that is the यह मेरे पास हो जाएगा 75 डिगरी that आगे मुझे क्या मिला हुआ है that R जो है R U वो मुझे कितना मिला हुआ है, 3 मिला हुआ है, तो मैं क्या करूँगी, that the help of compass, मैं एक 3 cm मेजर करके, ठीक है, scale से, और इस तरीके से एक आग जो है, वो ड्रो कर दूँगी, तो यह जो distance होगी, यह 3 cm हो जाएगी, और जो मेरा point है, यह कितना हो जाएगा, that is, इसको हम लोग ब जाएगा, that is equal to, with the help of D, हम लोग फिर 120 degree का एंगल जो हो इसको करेंगे, तो वो मेरा कुछ इस तरीके से आजाएगा, चीक है, तो E जो मुझे गीवन है, that is 4 cm है, तो with the help of compass, मैं 4 cm जो है, scale और campus से measure करके, यहाँ पर एक आग अपलाई कर दूँगी, चीक है, and that is, यह जो distance है, मेरी कितनी है, 4 cm, and that point is E, तो अब मैं क्या करूँगे, that T और E को हम लोग क्या करते हैं, मिला देते हैं, ठीक है, so इस line को मैं इस point से जो है, जहाँ पर यह कट हुआ है, ठीक है, so यह कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है, so complete अब हम इसको measure कर देते है, that यह जो angle है, मेरा यह 120 degree का है, ठीक है, यह two angle होगी और three में इसा side होगी, तो यह मेरा जो है proper जो parallelogram है, वो construct हो जाएगा, okay, thank you.